नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त M M Alam competition community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। अभी जैसे कि हम लोगों ने देखा कि दो तीन दिन पहले CGPSC का जो मेंस हुआ है, CGPSC के मेंस का जो ऐसे आया हुआ है निबंध, तो निबंध में कुछ राष्ट्रीय घटनाओं, अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं पे बहुत अच्छे अच्छे उन्होंने क्या है टॉपिक चूज़ किए हैं, जिस पे कि एक अच्छी दृष्टि होनी चाहिए आपकी और जिस पे एक अच्छा दृष्टिकोण होना चाहिए। ये दोनों चीज़ ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे एक ऐसी चीज़ है जिसमें क्या है कि आपको पर्याप्त मात्रा में टाइम मिलता है, जिसमें आप अपनी सोच समझ, अपना अप्रोच सारी चीज़ दिखाते हैं और वो भी जो देखना चाहते हैं आप में मैक्सिमम देखा जाता है क्या कि ऐसे के माध्यम से वो देखते हैं। तो और इसका वेटेज भी काफ़ी है आपके सिलेक्शन में, एक दो नंबर से लोग चुक जाते हैं, ये तो खैर ज़्यादा ही नंबर है यहाँ पे, पचास पचास नंबर के दो और पचास पचास के दो और यानी दो सौ नंबर के आपके हैं क्या है ये दो सौ नंबर का पेपर है। तो काफ़ी बड़ा वेटेज है आपके सिलेक्शन में, बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाला है, इसलिए बहुत गंभीरता से हमको ऐसे पे क्या है कुछ बात करनी पड़ेगी। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले या फिर अन्य टॉपिक भी है जिस पे हमें चर्चा करनी है, शुरू करने से पहले कुछ बातें आप अच्छे से जान लीजिए कि मैं बार बार कहता हूँ कि ये आपके नॉलेज का टेस्ट से ज़्यादा आपकी पर्सनालिटी का टेस्ट है, आपकी सोच समझ और आपके अप्रोच का टेस्ट है। तो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप पहले क्या करें, टॉपिक को बहुत अच्छे से बहुत गहराई से समझें, थोड़ा सा टाइम दें उसे। टाइम देने के बाद आप उसमें क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है इसके लिए पूरा एक ड्राफ्ट बनाइए और उसके बाद फिर जो है आप लिखना शुरू कीजिए। और इसमें भी बहुत ज़्यादा ये सोचना है आपको कि चार ऐसे लिखने हैं साढ़े सात सौ साढ़े सात सौ शब्दों में, तो चार ऐसे के लिए आपको सभी में बराबर और टाइम देना है और प्रॉपर टाइम देना है। तो कैसे उसको मैनेज करेंगे, चारों आप अच्छे से लिख भी ले जाएं और हड़बड़ाहट में कोई गड़बड़ी भी ना हो। तो इसीलिए क्या है कि ऐसे पे आपको क्या है एग्ज़ाम से पहले बहुत टाइम देना पड़ता है और न्यूज़पेपर पढ़ना और करंट की चीज़ें देखना, ये देश और दुनिया में क्या हो रहा है उन सारी घटनाओं पे क्या है पूरा नज़र रखना, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और मुझे लगता है कि ये चौबीस घंटे की एक पढ़ाई है जहाँ पे आप क्या है कि आप हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहने की कोशिश करते हैं और करना भी चाहिए, क्योंकि आप जब देखते हैं इस तरीके का जो ऐसे का टॉपिक है, आप कोई किताब पढ़ करके इस तरीके के ऐसे को बहुत अच्छे से नहीं लिख सकते हैं। या फिर ये कहा जाए कि अगर ये कहा जाए कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपने कलेक्ट कर ली है और एग्जैक्टली वही आपसे पूछ लिया गया और आप जाके वहाँ लिख रहे हैं, तो यहाँ पे भी है कि आपके जो अप्रोच की जो है प्रॉब्लम, अगर आपने अप्रोच पे अपना काम नहीं किया है तो फिर हो सकता है कि ये सारी प्रॉब्लम जो है एग्जामिनेशन हॉल में आपको नंबर दिलाने में मददगार साबित नहीं होगी, बल्कि क्या होगा कि नंबर कम से कम होते चले जाएंगे।
चलिए अभी इसी टॉपिक से हम एक शुरुआत करते हैं इसको समझने की। ये जो आपका टॉपिक है रूस यूक्रेन विवाद, संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका, तो इसमें जो डर है, ज़्यादातर लोग जो गलतियां कर सकते हैं वो गलती कुछ इस तरीके की है कि रूस यूक्रेन विवाद पे अभी काफ़ी मटेरियल जो है आपको हर तरफ मिलता होगा, न्यूज़पेपर में, टीवी चैनल्स में, इंटरनेट पे। ज़्यादातर लोग जो हैं वो ये कोशिश करेंगे कि मैं बहुत जानता हूँ, और पूरा कोशिश में यही करना शुरू कर देंगे कि वो पूरा रूस यूक्रेन का विवाद ही पूरा समझाने पे तुल जाएंगे। जबकि वास्तव में इस टॉपिक की मांग ये नहीं है कि रूस यूक्रेन का विवाद को समझाइए, बल्कि इस टॉपिक की मांग ये है कि इस विवाद के संदर्भ में संयुक्त राष्ट्र की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। एक तरीके से आप देख रहे हैं क्या कि इस तरफ इस समय जो है संयुक्त राष्ट्र संघ की जो भूमिका है उस पर काफ़ी प्रश्न लग रहे हैं, काफ़ी आलोचनाओं के के कटघरे में खड़ा हुआ है, है ना। तरह तरह की आलोचनाएं जो है ये संस्था झेल रहे हैं। बहुत सारे लोग जो हैं भावुक होकर के या इस तरह की बात होकर के एकदम बिल्कुल अप्रासंगिक बता देना है संयुक्त राष्ट्र संघ को। तो ये गलतियाँ आपको नहीं करनी है, ये गलतियाँ बिल्कुल भी नहीं करनी है। और हमें भी इस पे सारी बात समझने की कोशिश करते हैं तो आपको ये समझ में आएगा कि हाँ, हम ऐसी गलतियाँ करने से कैसे बच सकते हैं। तो सबसे पहले जो है थोड़ा सा ये समझ लिया जाए कि ये विवाद जो है कैसे शुरू हुआ। थोड़ा सा मतलब एक कहते हैं कि छोटी सी बात जो है इसमें हो सकती है वो किया जाए हम लोग, है ना। आप ये देख रहे हैं कि ये यूक्रेन है आपका और ये क्या है, Russia है, है ना, Russia है। और ये यूक्रेन जो है, अगर मान लीजिए क्या है कि सारी जो लड़ाई के झगड़ा जड़ है कह सकते हैं, वो ये है कि यूक्रेन जो है उसने क्या किया कि नाटो की सदस्यता की इच्छा जाहिर की। और नाटो जो है हमेशा याद रखिएगा कि ये रूस के ख़िलाफ़ बना हुआ एक प्रकार का संगठन है। अगर यहाँ Russia है और यहाँ पे यूक्रेन है तो इस स्थिति को देख के समझने की कोशिश कीजिए कि अगर ये नाटो का सदस्य हो जाता है तो इसका मतलब नाटो की सेना यहाँ बेरोक टोक जो है आना जाना अपना करती रहेंगे। तो सबसे ज़्यादा जो है ख़तरा किसको होगा, Russia को ख़तरा होगा। यही एक बड़ी वजह है जिसमें क्या है कि Russia जो है यहाँ पे यूक्रेन को अपने कंट्रोल में रखना चाह रहा है और अमेरिका और उसके साथी देश जो है वो पूरे एड़ी चोटी लगाए हुए हैं कि यूक्रेन को जो है हम नाटो में शामिल कर लें और फिर उसके बाद जो है क्या करें, यहाँ पे अपनी उपस्थिति हमेशा बनाए रखें और जो है Russia को हम कंट्रोल में रखें। तो जो सारी जो चीज़ें अभी हो रही हैं, सारी जो घटनाएं हो रही हैं, वो इसी के इर्द गिर्द ही घूम रही हैं। अब ये जो मामला सामने आया हुआ है और मुझे लगता है कि इस तरीके के मामले जो हैं आगे भी आने वाले समय में तरह तरह से उठते रहेंगे।
तो ज़रूरत इस बात की है कि पहले हम ये समझें कि संयुक्त राष्ट्र की भूमिका क्या हो सकती है यहाँ पे, वो क्या-क्या कर सकती है, और उसके बाद फिर हम ये समझें कि उसको क्या-क्या करना चाहिए, क्योंकि क्या-क्या कर सकती है ये जानें और उसके बाद अगर उसने ऐसा नहीं किया है तब हम उसकी आलोचना करें। और दूसरी बात यह है कि वो क्या नहीं कर सकती है, इसके लिए हम क्या करें, अपने सुझाव तैयार करें, है ना। दृष्टिकोण जो है आपका क्या होना चाहिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए पॉजिटिव ही होना चाहिए, ये हमेशा याद रखिएगा। एकदम एक सुर में अगर आप ये कह देते हैं कि एकदम अप्रासंगिक साबित हो गया है या फिर विकसित देशों का क्या है एक तरीके के हाथों की कठपुतली बन चुका है, ये सब मुझे लगता है कि इस तरीके की जो आलोचना है वो आ, एक एक अति आलोचना कह सकते हैं या एक्सट्रीम लेवल की आलोचना कह सकते हैं। पहले चलिए हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। मैं सिर्फ आपसे कहूँगा तो आप नहीं मानेंगे इस बात को, लेकिन अगर थोड़ा सा डिटेल में इस चीज़ को समझेंगे तो हो सकता है कि आपका व्यू जो है वो क्या हो जाए, बैलेंस्ड हो जाए। आइए कोशिश करते हैं। जैसे रूस यूक्रेन जो विवाद हुआ है तो इसमें जो आपका यूएनओ है वो क्या-क्या कर सकता है, है ना। यूएनओ क्या-क्या कर सकता है, तो इसका मतलब ये है कि क्या-क्या कर सकता है, इसको थोड़ा सा पॉइंट टू पॉइंट देखा जाए। पहला जो है वो क्या कर सकता है, दोनों के बीच में क्या कर सकता है, समझौते, बुला करके उनको क्या कराएगा, समझौते कराने की कोशिश करेगा, है ना। लेकिन मुद्दा कुछ ऐसा है कि दोनों जो है पक्ष जो है अपनी अपनी जगह पर अड़े हुए हैं, तो इसलिए क्या है कि ये वाला जो है वो तरीका जो है वो सफल नहीं हो पाया, है ना। दूसरा जो है वो ये किया जा सकता है कि मामला अगर यहाँ नहीं निपट रहा है तो इसका मतलब ये है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भेज दिया जाए, मतलब अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भेज दिया जाए। लेकिन यहाँ पे क्या है कि दोनों पक्षों की सहमति से ही ऐसा किया जा सकता है, और यहाँ पे दोनों पक्ष जो है सहमति वाली बात, जहाँ तक खास करके रूस की बात करें हम, तो इस तरीके की सहमति वो देने वाला नहीं है, है ना। तीसरा जो है वो ये किया जा सकता है कि जो देश है, मतलब जैसे मान लीजिए रूस है, यूक्रेन है, अगर रूस की बात करें तो वो अगर क्या है एग्रेसिव हो रहा है तो हम रूस के ऊपर ही क्या है कार्रवाई की बात कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या किया जा सकता है कि हमारे पास क्या, या फिर ये कहा जाए यूएनओ के पास क्या ऐसा कोई अधिकार है जिसे क्या है कि इसको यूएनओ से, इसके सदस्यता से बाहर किया जा सके। तो ये कह सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, सिक्योरिटी काउंसिल यानी सुरक्षा परिषद की क्या होगी, सुरक्षा परिषद की सलाह पे जो आपका जो जनरल असेंबली है वहाँ पे, जो महासभा है वहाँ की, तो वो क्या कर सकती है, उस सदस्य देश को वहाँ से वो निकाल सकती है, बाहर निकाल सकती है या सस्पेंड कर सकती है, है ना। लेकिन जो हमारे पास जो परमानेंट पाँच मेंबर हैं, परमानेंट पाँच मेंबर जो हैं, वो अगर उनको निकालना हो अगर, तो प्रॉब्लम यहीं पे सारी बात की आती है। चूँकि रूस क्या है, परमानेंट मेंबर है किसका, यूएनओ का, सॉरी सिक्योरिटी काउंसिल का, तो यहाँ पे क्या है कि अगर यहाँ पे रूस को अगर निकालना है अगर, तो रूस को या तो ये रूस चाहे तो खुद से निकल जाए, और अगर रूस को निकालना होगा तो इसका मतलब ये है कि निकालने के लिए फिर क्या करना पड़ेगा, जो संयुक्त राष्ट्र संघ की बात अगर करें हम तो उसके जो चार्टर है, यूएन चार्टर जो है, इसमें क्या करना पड़ेगा, अमेंडमेंट करना पड़ेगा, यानी संशोधन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, संशोधन करना पड़ेगा। ठीक, इसका मतलब ये है कि ये तरीका भी क्या है, बहुत मुश्किल है, है ना। ये तरीका भी मुश्किल है क्योंकि रूस जो है ना खुद निकलेगा, ना ही कोई इस तरीके के यूएन चार्टर में संशोधन के लिए, क्योंकि परमानेंट मेंबर है, इसका अगर एक वीटो भी हो जाता है इसका मतलब कुछ हो ही नहीं सकता, फिर वहीं पे सारी चीज़ें रोकनी पड़ सकती है, है ना। तो इसलिए क्या है कि ये भी पॉसिबल नहीं है, है ना। चौथा जो है वो कहा जाए क्या कि बैन की बात किया जाए, मान लीजिए क्या है कि हम अगर बैन लगाने की बात करें तो इसका मतलब ये है कि बैन लगाया जा सकता है क्या, लेकिन यहाँ भी क्या है, बैन लगाने के लिए फिर वही वीटो वाली बात आ जाती है। क्यों? क्योंकि ये भी क्या है, ये अगर रूस की बात करते हैं तो ये क्या है, परमानेंट मेंबर है। ये परमानेंट मेंबर होने की वजह से कोई भी इस तरीके के प्रस्ताव को क्या करेगा, वो वीटो कर देगा। और हमको ये बात पता है कि जो टोटल जो जितनी बार भी वीटो जो है उसका एक्सरसाइज किया गया है, वीटो का इस्तेमाल किया गया है, उसका 49% अकेले रूस ही कर चुका है, जिसका रिकॉर्ड ही इतना ख़राब है। तो इसका मतलब ये है कि अपने मामले में ये क्या वीटो नहीं करेगा, बिल्कुल करेगा, है ना। तो इसका मतलब ये है कि ये भी तरीका क्या है, वो कहीं से भी बेहतर नहीं है, है ना। कहीं से भी इसको मतलब इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता है। इस तरीके का वहाँ का संविधान है, वहाँ के नियम रूल रेगुलेशन कुछ इस तरी-, इस तरीके के हैं कि इस, ये सारे तरीके जो हैं वो नहीं किए जा सकते, ठीक है ना। इसके अलावा जो है पाँचों की बात करें हम तो यहाँ पे कह सकते हैं कि यूएन पीस ऑपरेशन, पीस ऑपरेशन है ना, अगर ये करने की बात हो तो इसका मतलब ये है कि यहाँ भी इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि कहाँ पे इस तरीके का यूएन पीस ऑपरेशन जो है किया जा सकता है, कहाँ नहीं किया जा सकता है, कब किया जा सकता है, इसका सारा निर्णय जो होता है वो क्या होता है, सिक्योरिटी काउंसिल ही लेती है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? और यहाँ पे भी क्या है, परमानेंट मेंबर जो है आपका रूस ही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये चीज़ जो है अपने खिलाफ तो करेगा नहीं वो। इसका मतलब ये है कि ये भी तरीका क्या होगा, नहीं, ये तरीका भी नहीं, ये तरीका भी नहीं, ये तरीका भी नहीं, ये तरीका भी नहीं, है ना। तो इसका मतलब ये है कि ये सारी चीज़ें जो बताती हैं कि जो भी तरीका है उस सारे तरीके को क्या है, इस तरीके से परमानेंट जो एक जो मेंबरशिप है सिक्योरिटी काउंसिल की, उसमें क्या कर रहा है, बहुत बड़ा रोड़ा जो है वो क्या कर रहा है, अटका रहा है। तो ऐसी बात जो है वो आपके सामने आ रही है। तो इसका मतलब ये है कि आपने क्या देखा, आपने ये देखा कि यूएनओ जो है अपनी पूरी कोशिशें कर रही है। इसी में थोड़ी सी कोशिश और देख लेते हैं हम, ताकि आपको बातें समझ में आ जाए। और जैसे इस दौरान जो है, जैसे हम अगर बात करें कि 27 फरवरी की अगर हम बात करते हैं ना, 27 फरवरी की बात करते हैं, 27 फरवरी 2022 की बात करें हम, तो 27 फरवरी 2022 की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे क्या है, जो सिक्योरिटी काउंसिल है, मतलब ये है कि जो पाँच मेंबर हैं वो तो हैं ही हैं वहाँ पे, इसके अलावा 10 जो है अस्थायी सदस्य भी होते हैं। तो उस सिक्योरिटी काउंसिल की बात हो रही है। उनका ये कहना है कि जो है अनएनिमिटी की वजह से, यानी मतैक्यता की वजह से, मतैक्यता की कमी की वजह से, मतैक्यता की कमी की वजह से, मतैक्यता की कमी की वजह से जो सिक्योरिटी काउंसिल है कोई निर्णय नहीं ले पाती है, कोई एक्शन नहीं ले पाती है। इसका मतलब ये है कि जो जिस उद्देश्य से हमारी स्थापना की गई है हम उस उद्देश्य को पूरा करने में असफल साबित हो रहे हैं और इस तरीके से हमारे औचित्य पे क्या लग रहा है, प्रश्न चिन्ह लग रहा है, है ना। इसका मतलब ये है कि ये चीज़ जो है वो नहीं होनी चाहिए। हम कुछ करना चाहते हैं मानवता के लिए और जिस उद्देश्य से इसका गठन हुआ है उस उद्देश्य को पूरा करना चाहते हैं। इसलिए क्या है, इसी संदर्भ में इन्होंने क्या कहा, इसी संदर्भ में उन्होंने कहा कि हम क्या करें, हम ये करें कि हम जनरल असेंबली की यानी महासभा की एक बैठक बुलाएं। कैसे बैठक होगी ये, आकस्मिक विशेष, आकस्मिक विशेष सत्र, इमरजेंसी स्पेशल सेशन, है ना, इमरजेंसी स्पेशल सेशन क्या करें, इसको बुलाएं, है ना, और बुला करके क्या करें, इस पे जो है पूरी तरीके से बातचीत करें, व्यवहार करें। और उसके बाद साथ ही साथ जो है अगर ये कहा जा रहा है कि यहाँ पे एक तो ये चीज़ है, है ना, एक विशेष बैठक बुलाया जाए और उसके साथ ही साथ अगर मान लीजिए अप्रैल में आ जाते हैं हम, तो अप्रैल में आने के बाद क्या दिखाई पड़ता है, अप्रैल में आने के बाद जो है एक रिमार्केबल जो एक, एक तरीके का आप कह सकते हैं उसको डिसीजन लिया गया। वो डिसीजन को इस तरीके से है कि इनसे पूछा गया, किससे पूछा गया, इससे पूछा गया, यानी परमानेंट जो सदस्य हैं उनसे पूछा गया कि आपके जो वीटो पावर है इसका औचित्य क्या है। और साथ ही साथ जो मेंबर्स हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा के, यानी सभी 193 मेंबर्स जो हैं, उनको ये कहा गया कि जब भी कोई देश जो परमानेंट सदस्य है सिक्योरिटी काउंसिल का, वो कोई क्या है वीटो अगर लगाता है तो वीटो के 10 दिन के अंदर अंदर क्या करें, हम सब लोग इकट्ठे हों यहाँ पे और उस वीटो को जो लगाया गया है उस पर एक बहस का क्या करें, एक ऑर्गेनाइज़ किया जाए, एक डिबेट जो है ऑर्गेनाइज़ किया जाए, ताकि जो है उसके औचित्य के बारे में बात किया जा सके। और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जब इस तरीके से बहस होगी किसी के वीटो पे, तो वहाँ पे जब इतने सारे देश मिलकर क्या करेंगे, वीटो करेंगे, सॉरी वीटो पे बहस करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि ये कहीं ना कहीं वीटो करने वाले देश के ऊपर क्या है एक प्रकार का मॉरल प्रेशर भी होगा। और साथ ही साथ ये कहा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में जो उसका एक छवि जो है उसका धूमिल होने का पूरा पूरा चांस रहेगा। इसका मतलब ये है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के हाथ में जो था या जितना पावर उसके पास है, उसका उसने क्या किया है, इस्तेमाल किया है। इस्तेमाल किया है तो जाहिर सी बात है कि अगर हम आलोचना करने चलते हैं तो आलोचना एक्चुअल में संयुक्त राष्ट्र संघ के हम ना करके हम वो जो एक नियम वहाँ पे चल रहा है, जो परमानेंट सदस्यता है, इन सब चीज़ों की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आलोचना इसकी होनी चाहिए। मतलब ये है कि सिक्योरिटी काउंसिल में जो स्थायी सदस्यता है वो क्या कर रही है, सारी परेशानियों का जड़ है स्थायी सदस्यता। तो इसका मतलब ये है कि जो एक अगर ये कहा जाए यूएन जो Russia और Ukraine जो विवाद है उसमें है, हम ये कह सकते हैं कि इसने क्या किया है कि एक मौका दिया है हमें, किस बात का, इस बात का मौका दिया है कि हम जो है क्या कर सकें, हम संयुक्त राष्ट्र संघ में कुछ सुधार कर सकें। यही जो है लोकतंत्र की खूबसूरती है और यही क्या है लोकतांत्रिक तरीका है। अगर मान लीजिए क्या है कि अगर यहाँ पे आप अगर ये उम्मीद करते हैं, जैसा कि ये समय चल रहा है तुरंत ना आएगा, हार्ड एंड फास्ट कोई चीज़ कर दिया जाए, लोग इस एकदम बिल्कुल जो है एकदम अधीर रहते हैं, सहिष्णुता की कमी है, अगर ये सब बातें अगर देखा जाए और इसी इसी आधार पे, इसी दृष्टिकोण के आधार पे हम क्या है अगर ये चाहते हैं कि हाँ जो यूएनओ है, यूएनओ के पास क्या होना चाहिए, इसके पास बहुत सारा अधिकार होना चाहिए, कोई भी इस तरीके की हरकत करे तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे पीस ऑपरेशन चला सके, मिलिट्री वहाँ पे उतार सके, यहाँ पे क्या है इसको इसकी अपनी सेना होनी चाहिए और बहुत मतलब ये इस तरीके की बातें आप कर सकते हैं, बहुत एग्रेसिव हो सकते हैं इसके ख़िलाफ़। सुधारों के लिए भी आप इस तरीके के सुझाव दे सकते हैं। लेकिन वास्तव में क्या है, इस तरीके से आप अगर कोई सुझाव देते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि एक नए तरीके की बहस, एक नए तरीके की लड़ाई है ना, हो सकता है कि फिर जो है दुनिया जो है अब यूएनओ के ख़िलाफ़ भी क्या है गुटबाजी करने लगे। और दूसरी बात यह है कि यूएनओ खुद अगर क्या है वहाँ उतर रही है तो वहाँ पे क्या हो जाएगी, एक पार्टी के तौर पे आ जाएगी। और जब एक पार्टी के तौर पे आ जाएगी इसका मतलब ये है कि इसकी जो निष्पक्षता है, इसकी जो विश्वसनीयता है जो आज कुछ हद तक है, तो इसका मतलब ये है कि ये जो है वो और ज़्यादा क्या हो जाएगी, वो समाप्त होने लगेगी। इसका मतलब ये है कि जो यूएनओ है, यूएनओ जो है धीरे धीरे जो है इस तरीके से क्या है अपनी प्रासंगिकता खोता जाएगा। इसीलिए क्या है कि हम सुधार की बात करें, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें सुधार जो है कहाँ करना है, ये सिक्योरिटी काउंसिल में करना है। वो किस तरीके के करना है, वो इस तरीके से करना है कि भाई जो परमानेंट सदस्यता है उसकी एक सीमा होनी चाहिए। इसके अलावा जो है और भी लोगों को क्या है इसमें परमानेंट सदस्यता दिया जाए या फिर परमानेंट सदस्यता ख़त्म ही कर दिया जाए, एक मेजॉरिटी के आधार पर क्या किया जाए, डिसीजन लिया जाए, ये सबसे बेहतर होगा। कैसे होगा, क्या होगा, खैर ये हमारा जो है क्या है आज का इशू नहीं है, आज का मुद्दा नहीं है ये। लेकिन ये है कि अगर आप क्या कर रहे हैं इस मामले में, अगर यूएनओ की क्या है आप अगर आलोचना कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि इन सब बातों को समझिए कि यूएनओ को क्या क्या करने का अधिकार है, वो क्या क्या कर सकता है। तो हमने ये देखा कि वो सारे जो अधिकार जिसके पास हैं, जो वो कर सकता है, वो सारी चीज़ उसने करने की कोशिश की है। लेकिन क्या है वहाँ पे यही चीज़ समझ में आता है कि वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे जो सिक्योरिटी काउंसिल के जो रूस की परमानेंट जो सदस्यता है, उस परमानेंट सदस्यता की वजह से क्या दिखाई पड़ रहा है, वो ये दिखाई पड़ रहा है कि कोई भी एक्शन जो है उसके ख़िलाफ़ नहीं लिया जा पा रहा है, है ना। और इसके अलावा जो है आपने देखा कि ये जो कर सकता है वो किया। उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि भाई जो रूस है वो क्या है कि वो तुरंत जो है यूक्रेन से अपनी सेना हटाए, और तुरंत हटाए और पूर्ण रूप से हटाए और बिना किसी शर्त के हटाए। इसका मतलब ये है कि ये भी क्या है कि एक जन, अगर कहा जाए कि पूरी दुनिया के स्तर पर जनमानस के जो पास जो है इस तरीके की बातें अगर पहुंच रही हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा, तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं क्या है ये रूस की एक प्रकार से क्या है रूस के ख़िलाफ़ जो है एक जनमत तैयार करने की कोशिश है। तो आने वाले समय में इस तरीके से अगर जनमत अगर तैयार होता है और इस तरीके से मांग उठती है तो फिर क्या होगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सुधार की गुंजाइश दिखती है, होना भी चाहिए क्योंकि पब्लिक डोमेन में लोगों के बीच में इस तरीके की बहस जो है वो होने लगी है। और मुझे लगता है कि युवाओं की जो जो भागीदारी है, भूमिका है, वो क्या किया जाए, थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा पार्टिसिपेशन इस तरीके की संस्थाओं में बढ़ाया जाए, ताकि आज के संदर्भ में अगर कोई इस तरह का बड़ा व्यापक परिवर्तन करना है तो इसका मतलब ये है कि फिर वो युवाओं की तरफ से अगर उठता है, युवा जो है उस मामले में क्या करते हैं, ज़्यादा कोशिश करते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि वो क्या है ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। और फिर इस तरीके के सुधार के लिए गर्म खून की आवश्यकता है थोड़ी, है ना। अगर इसी तरीके से चलता रहा तो इसका मतलब ये है कि फिर जो कमियां हैं यहाँ पे, ये देखा जाता है कि जो विकसित देश हैं वो जो है अपनी मोनोपोली चलाते हैं, या फिर ये कहा जाए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते हैं, अपना यहाँ पे अधिकार चाहते हैं और उसी तरीके से क्या है मनमाने तरीके से काम करते हुए नज़र आते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो कंटिन्यू रहेंगी। इसको दूर करना है अगर, तो इसका मतलब ये है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इससे बड़ी दिक्कत ये है ना कि आप देखिए क्या है कि हर देश जो है अपने व्यक्तिगत हित के बारे में ही सोच रहा है, है ना। किसी भी अगर मान लीजिए क्या है कि यूएनओ के अलावा भी किसी तरीके के संगठन संगठन अगर बन रहा है तो उस संगठन में भी यही नज़र आता है कि लोग जो है अपने व्यक्तिगत हित, अपना इंटरेस्ट जो है ज़्यादा देखते हैं, कहीं भी त्याग वाली भावना नहीं दिखाई पड़ती है। तो अगर ये कहा जाए कि विश्व शांति की बात किया जाए, अगर सौहार्द की बात किया जाए, कहीं कोई किसी तरीके का लड़ाई झगड़ा ना हो, लोग मिलजुल कर रहे हैं, एक साथ विकास करें, पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानवता जो है वो सुरक्षित रहे, अगर ये सब चीज़ की बात करना है तो इसका मतलब ये है कि एक सीमा तक सभी सदस्य देश जो हैं, जो यूएनओ के हैं, जो नहीं भी हैं, उनको क्या है कि एक त्याग की भावना जो है रखनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ त्याग करना पड़ेगा। अभी त्याग करेंगे, छोटा सा त्याग करेंगे, लेकिन भविष्य में जाते जाकर क्या मिलेगा हमको, उसका बहुत बहुत बड़ा जो है क्या है एक तरीके से उसका एक पुनर्प्राप्ति होगी, या फिर ये कहा जाए कि बहुत ज़्यादा उसका लाभ मिलेगा। तो पहले यही चीज़ है कि हम जो है क्या करें कि उस त्याग के बारे में सोचें कि एक हद तक जो त्याग करना चाहिए वो त्याग जो है हम करें। तात्कालिक स्तर पे जो है आप क्या है, आप अपने छोटे छोटे हित की वजह से कोई भी ऐसा बड़ा डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये जो व्यवस्था आप देख रहे हैं ये लगातार कंटिन्यूटी में चलती ही रहेगी। तो एक बड़े सुधार की आवश्यकता है और हाँ, उसी सुधार के जो है आप थोड़ा सा सुझाव दे करके फिर उसके बाद कंक्लूड कर दीजिए। और कंक्लूजन कैसा होगा आपका, निष्कर्ष क्या होगा कि अगर हम रूस यूक्रेन के संदर्भ में क्या है इस तरीके के विवाद को देख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि हाँ, जिस तरीके की भूमिका की अपेक्षा हम करते हैं उस तरीके की भूमिका जो है वो यूएनओ ने नहीं निभाया, या फिर हम ये कहें कि यूएनओ ने निभाने की कोशिश की लेकिन वो निभा नहीं पाया। मेरी बात इसे समझ रहे हैं, निभाया नहीं, ये आलोचना वाला पार्ट हो गया। निभा नहीं पाया तो इसका मतलब ये है कि उस सिस्टम की कमी है जिसकी वजह से वो क्या है ऐसा नहीं कर सका। हमने जैसे देखा कि इसने कोशिश की लेकिन क्या है कि इस कोशिश के बाद भी क्या है कि वैसा कुछ नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि जो सिक्योरिटी काउंसिल से जो चीज़ जो रिजोल्यूशन आता है ना वो बाध्यकारी हो जाता है। लेकिन अगर क्या है जनरल असेंबली यानी महासभा से, जैसा कि महासभा ने कोशिश भी की कि सिक्योरिटी काउंसिल को क्या है थोड़ा सा चेताया जाए और उसको क्या है इसको थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबल बनाया जाए, लेकिन जो भी रिजोल्यूशन वहाँ से पास हो रहा है या फिर यूक्रेन से रूसी सेना को हटाने की बात की जा रही है, तो इसका मतलब ये जो भी रिजोल्यूशन यहाँ से पास हुआ वो क्या है बाध्यकारी नहीं है सदस्य देश पे। सबसे बड़ी बात ये है ना। तो सिक्योरिटी काउंसिल वाला जो भी रिजोल्यूशन आता है वो बाध्यकारी होता है, लेकिन यहाँ से क्या है बाध्यकारी नहीं होता है। इसलिए भी क्या है कि जो मजबूत देश हैं वो अपने ज़्यादातर क्या करते हैं मनमानी कर ले जाते हैं, है ना। तो एक आपके सामने एक जो व्यू आया है वो ये व्यू है कि यूएनओ की आलोचना करना है। इसका मतलब ये है कि जो कमियां हैं, जो सिस्टम में जो कमियां हैं उसकी आलोचना करना है, और यूएनओ की प्रासंगिकता ख़त्म नहीं हुई है क्योंकि इसके जो बाकी जो जो इसके भाग हैं, अंग हैं, जैसे सामाजिक आर्थिक परिषद की बात करें हम, न्यास परिषद की बात करें हम, है ना। इसके अलावा जो इसके और भी दूसरे अंग हैं जैसे डब्ल्यू एच ओ है, अंकटाड है, यूनिसेफ है, है ना, और यूनिसेफ है और यूनेस्को है, है ना। ये सभी जो है अपने रोल जो है अच्छे से निभा रहे हैं, या यूएनईपी है जो इन्वायरमेंट प्रोग्राम जो चल रहा है, है ना। सभी जो है कुछ कमियां तो भाई हर जगह होती हैं, लेकिन फिर भी आ, पूरी कोशिश के साथ जो है जितने भी इसके अंग हैं, संस्थाएं हैं, वो सभी क्या कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहे हैं। लेकिन जब ये क्या है पॉलिटिक्स के क्षेत्र में जब आते हैं तो वही फिर वही सिक्योरिटी काउंसिल वाली जो बात आ जाती है ना, सारी परेशानी जो है वहीं तक आकर के रुक जाती है। फिर वहाँ पर क्या है कोई इस तरीके की चीज़ जो है वो आगे बढ़ नहीं पाती है, और इसी आधार पर ही क्या है यूएनओ की जो है आलोचना की जाती है। तो मेरे समझ से बात क्लियर हो गई होगी कि यूएनओ करना चाहती है लेकिन कर नहीं पाती है। इसका मतलब ये है कि जहाँ पे प्रॉब्लम है, खास करके प्रॉब्लम यहाँ पे सिक्योरिटी काउंसिल में है, जो परमानेंट जो वहाँ पे जो मेंबरशिप है या फिर स्थायी सदस्यता है, उसमें क्या है कि सारी दिक्कतें आ जा रही हैं। तो यहाँ पे क्या है कि एक अंतर्राष्ट्रीय जनमत का निर्माण होना चाहिए, युवाओं को इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेशन के तरीके जो है ढूंढने चाहिए, है ना। इस तरीके की चीज़ें जो है एक तरह बहस के विषय होना चाहिए, है ना। तो इस तरीके की चीज़ें हो जाए तो इसका मतलब ये है कि यूएनओ जो आज कमी देख रहे हैं तो वो कमी जो है वो क्या हो जाएगी, दूर हो जाएगी। फिर यूएनओ जैसी संस्था जो है वो अपनी प्रासंगिकता या औचित्य जो प्रश्न चिन्ह अभी लग रहे हैं उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से साबित कर पाएगी, और एक अंतर्राष्ट्रीय उम्मीद कर सकते हैं कि ऐसा यूएनओ जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति, सौहार्द, है ना, और ऐसा माहौल तैयार करने में सक्षम होंगे जिसमें क्या है सभी को पूरा पूरा मौका मिलेगा कि वो अपना विकास कर सके, है ना, और एक ऐसे विश्व का निर्माण संभव हो पाएगा जिसमें क्या है सब जो है सुखी रहें, खुशी रहें और सुरक्षित रहें, बिना किसी डर के अपना विकास कर सकें, है ना। तो ऐसे विश्व की हम कल्पना कर सकते हैं और ये हमेशा याद रखिएगा, ऐसी कल्पना जो है ऐसी संस्था के ज़रिए ही हम वास्तविक ज़मीन पे उसको ला सकते हैं, अदरवाइज़ कोई और दूसरा तरीका मेरे समझ से नहीं है। और कोई दूसरा तरीका आप सोच सकते हैं तो दूसरी बात है, लेकिन यहाँ पे मुझे क्या है ऐसा कोई दूसरा तरीका नज़र नहीं आता है, ठीक। तो इसमें जो आपने जो समझा वो यही है कि आप जो है इस पे जो अपना अप्रोच है वो अप्रोच जो है बहुत अच्छा रखना है आपको, है ना। एकदम पर्सनली जो है आप आलोचना एकदम करने के मूड में मत आ जाइएगा, है ना। यूएनओ जो कर सकता है अगर वो नहीं करता है तब क्या है पूरी तरीके से आलोचना का पात्र हो जाता है, लेकिन जो कर सकता है उसने किया, और जो नहीं कर पाएगा या जो नहीं कर पाया वो कर नहीं सकता है, तो इसका मतलब ये है कि फिर उसकी आलोचना किस आधार पर कर सकते हैं, है ना। और हम हमने क्या है इस संस्था को बनाया है, हमने इसका क्या है सिस्टम जो है डेवलप किया है, तो इसका मतलब ये है कि हमको ही पूरी कोशिश से क्या करना होगा, इसमें जो सिस्टम है जिसकी वजह से सारी प्रॉब्लम हो रही है उसको क्या है बदलना है, उसमें सुधार करना है। मतलब ये है कि हम ये जो विवाद है रूस और यूक्रेन का, उस विवाद को क्या करें, इस तरीके इस नज़रिए से देखें कि हाँ इसमें कुछ कमियाँ हैं और इसमें क्या है कुछ सुधार किया जाना चाहिए, मतलब सुधार करना है, इसकी प्रासंगिकता ख़त्म नहीं हुई है और हाल फिलहाल में भी ख़त्म होने की कोई संभावना भी नहीं दिखाई पड़ रही है, ठीक है। तो कोशिश यही करना है कि आपको क्या है एक अच्छा अप्रोच लेके चलना है और इस अप्रोच से क्या करना है बैलेंस व्यू के साथ अपने ऐसे को क्या करना है आपको लिखना है, ताकि एक पर्सनालिटी आपकी दिखे, एक बैलेंस्ड व्यू वाली पर्सनालिटी दिखे, एक अच्छी समझ वाली पर्सनालिटी दिखे, है ना। और ये साढ़े सात सौ शब्दों में ही हो, इसलिए क्या है फालतू चीज़ कोशिश नहीं करना है। मतलब ये है कि पूरा रूस यूक्रेन विवाद पूरा आप समझाने लगें, ये गलती मत कीजिएगा। टॉपिक को पकड़ के चलिएगा, टॉपिक जो कह रहा है उसी को ही पहले से लेकर लास्ट तक। इसमें इसका मुद्दा क्या था, इसका मुद्दा यही था कि इस युद्ध के संदर्भ में इसने क्या किया, पूछा आपसे कि आप ये बताइए कि संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका, मतलब ये है कि अगर मान लीजिए क्या है कि ये युद्ध अगर हुआ है, इसका मतलब ये कि भूमिका का जो है एक तरीके से आलोचनात्मक पक्ष जो है आपसे ज़्यादा जानने की कोशिश कर रहा है। और आलोचना जब पूछता है तो इसका मतलब ये है कि आलोचना वाले प्रश्नों के उत्तर देते समय आप ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिसमें क्या है कि आपकी पर्सनालिटी की जो निगेटिव चीज़ें होती हैं ना खुद ब खुद बाहर आ जाती है, है ना। तो इसीलिए थोड़ा सा समझदारी से इस तरीके के जो ऐसे हैं उसको लिखिए, है ना, ठीक है। चलिए, थैंक यू.